At which age in month head circumference become equal to chest circumference. Question आपसे पूछ रहा है कि ऐसी कौन सी एज है जब Head circumference है वो chest circumference के इक्वल हो जाता है। सबसे पहले आपको सबसे पहले आपको नॉर्मली Head circumference कितना होता है, ये होता है आपका 33 टू 35 सेंटीमीटर एंड नॉर्मली जो आपका chest circumference है एट बर्थ पे वो होता है 32 33 सेंटीमीटर। क्वेश्चन आपसे आता है इन दोनों के बीच में डिफरेंस कितना होता है एट बर्थ पे, तो होता है थ्री सेंटीमीटर। ये नो। अब आपका जो क्वेश्चन था वो कह रहा है इक्वल, ये इक्वल कब हो जाते हैं, तो इसका पहला आंसर तो है ये इक्वल 12 महीने में हो जाते हैं। 12 मंथ is right answer, या फिर आप बोल सकते हो वन ईयर के अंदर ये इक्वल हो जाते हैं। अब आपसे एग्जामिनर पूछे कि कितना हो जाता है बच्चों, तो 45 सेंटीमीटर। एक साल पे कितना हो जाता है, 45 हो जाता है। और ये अपना राइट आंसर क्या है, 12 महीने पे क्या हो जाते हैं, Head and chest circumference दोनों इक्वल हो जाते हैं। ऐसे मोर अपडेट्स के लिए हमारे Vinayak Nursing Academy के यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब कीजिएगा, गूगल प्ले स्टोर पे जाके Vinayak Nursing Academy की ऐप को डाउनलोड कीजिएगा और इंडिया का सबसे सस्ता इंस्टीट्यूट केवल और केवल चौदह सौ निन्यानवे रुपए एमआरपी के अंदर, इसका फायदा उठाइएगा।